नमस्कार दोस्तों, स्वाकत है आपका अमारी यूटूब चैनल टेकवाला 13 में आज हम देखने जा रहे हैं GIC का जो रियल टाइम टाइमर है कंट्रोलर में प्रोग्रामिंग कैसे की जाती है उसमें डिर्ट चैनल गैसे की जाती है और उसका प्रोग्राम कैसे बनाया जाता है आज हम उसको हमारी इस वीडियो में समझेंगे सबसे पहले आप इस पे कीपेड देख रहे होंगे यह है आपका टाइम का डिस्प्ले का बटन यह ओट और मैनुवल कंट्रोलिंग के लिए यह है आपका मिनिट चेंज करने के लिए यह आवल चेंज करने के लिए यह देट चेंज करने के लिए और यह प्रोग्राम करने के लिए सबसे पहले मैं इस पे क्लिक करता हूँ तो अभी जैसा कि मैंने पहले से इसमें प्रोग्राम सेट कर रखा है तो इसमें टाइम जो है वो एक्चुल दिखा रहा है आज की डेट का दिखा रहा है और मैंने टाइम पहले से ही सेट कर रखा है सबसे पहले अगर मैं जानना चाहता हूँ कि अगर मुझे इसमे डेट चेंज करनी है तो वो कैसे करनी है तो इन दोनों बटनों को दोनों को एक साथ प्रेस करना है तो हमारा डेट आजाएगा डेट आने के बाद में आपको इस वाले बटन पर क्लिक करना है तो यहां भाई भाई आएगा जो की एर को डिनोट करता है उसको हम इससे अब डाउन करके चेंज कर सकते हैं फिर उसके बाद में इसको वापस से प्रेस करना है तो मन था जाएगा उसको भी हम एच प्लस से तो ये मैंने set कर रहे हैं, जैसे कि आज की date 14 है, तो मैं इसको set कर देता हूँ, तो ये date set हो गई अपनी, 23 महीना है, तीसरा महीना है, और ये 14 date हो गई आज की, ये हो गई आपका date और time इसमें जो set करना, अपने को here set करना, उसकी setting के लिए हो गया, वापस से अपने को time में आन नहीं है तो मुझे timer और डी प्लस वाला बटन एक साथ प्रेस करना है जिससे कि आपका देख रहे होंगे आप डे चेंज हो जाएगा लेकिन आज Tuesday तो मैं इसको Tuesday पर सेट कर देता हूँ अगर मुझे time set करना है तो मैं timer वाला बटन और इसको एक साथ प्रेस करूंगा तो मेरा टाइम चेंज हो जाएगा तो जैसे कि प्रजेंट में 11 बज़ रहे हैं तो मैं 11 बज़े का time डाल दूँगा जिए आपको एम और पीम का ध्यान रखना है अभी यहा अभी का time 11 है तो 11 पर मैं इसको set कर देता हूँ अब इससे आगे देखते हैं अगर मुझे month चेंज करना है तो यही timer का button और M plus का button में दबाके इसका time change कर जैसा कि देख रहे हैं कि आप time change, minute में change हो रहा है तो यह minute में time change हो जाएगा इन दोनों बटनों से आप time को change कर सकते ह अब मुझे इसकी controlling manual करनी है या auto करना है तो मैं इसको press करके auto on, auto off, auto on और manual set कर सकता हूँ अभी मैं auto में on करना चाहता हूँ तो यह on हो जाएगा, auto on हो जाएगा या auto off की मैं setting इसको आसानी से कर सकता हूँ या फिर मुझे manual controlling करवानी है, manually on हो गया या manually off हो गया और यह auto में off या on करवाना है, उससे हम इसकी setting कर सकते हैं अब मैं देखता हूँ कि अगर मुझे program करना है तो program के लिए यह वाला button है, program का button जैसे click करेंगे तो आपका पास में program आ जाएगा इसमें आप उपर जो day भी select कर सकते हैं, time भी select कर सकते हैं और am, pm भी select कर सकते हैं जैसा कि मैंने पहले से program कर रखे है कि एक मैंने program डाल रखा है कि मेरा जो equipment है वो 8 बजे on हो और 9 बजे off हो जाए तो इसकी programming के लिए अपने को क्या करना है, आपको hour change करने के लिए h plus पे click करना है और minute change करने के लिए minute पे click करना है तो जैसे माल लीजे मुझे 10 को 12 करना है तो ये 12 हो गया, minute को मेरे को बढ़ाना है तो मैं minute को तो इस तरीके से हम इसको change करके program कर सकते हैं एक प्रोग्राम मैंने पहले सी डाल रखा है अगरा आपको कुछ चेंज करना जैसे अगर मुझे मलैजी देट चेंज करनी है तो मैं देट चेंज कर सकता हूँ नमस्कार दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल पर आप भी नए हैं तो सब्सक्राइबर दीजिए लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए धन्यवाद दोस्तों जैहिन